आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ आज का हमारा प्रश्ण है विद्यूत लेपन क्या है इस प्रक्रिया में अमलिया जल का उपियोग क्यों किया जाता है देखो प्रश्ण हम से क्या कह रहा है विद्यूत लेपन अब हम ये देखते हैं कि विद्यूत लेपन क्या होता है तो जैसे कि कोई एक धातू है पहले हम इसको उधारोने से समझते हैं मान लो ये हमारी एक किस चीज की धार ये हमना हमारा कोई स्टील का बड़तन है काई का है इस टील का बड़तन है अब हमें इसके नीचे वाली सतह पर क्या करना है हमें यहाँ पे तामबी की परत चड़ानी है ठीक है मान लेते हैं यहाँ पे हमें तामबी की परत चड़ानी अ तो इस पर हमें तांबी की परत चड़ानी है तो हमें ये करने के लिए विद्यूत लेपन का सहारा लेना होगा हमें इस पर तांबी की परत का विद्यूत लेपन करना होगा तब कहीं जाकर ये स्चील की परत पर तांबी की परत चड़ेगी तो अब देखो क्या होता है विद्यूत लेपन किसी धातू की सतह पर किसी अन्य धातू का विद्यूत की सहायता से विद्यूत की सहायता से लेपन करना विद्यूत लेपन कहलाता है अब ये देखो कि इसमें अमली जल का उपियोग क्यों किया जाता है अब इसमें अमली जल का उपियोग इसलिए किया जाता है क्योंकि हमें किस चीज से विद्ध लेपन करना है हमें करना है विद्यूत की सहायता से और विद्यूत का जो हम जानते हैं कि विद्यूत का चालन अमली जल में असानी से हो जाता है इसलिए इस प्रक्रिया में अमलीय जल का उपयोग किया जाता है क्योंकि अमलीय जल में विद्युत का प्रवाह असानी से हो जाता है क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट आयाईटी जेही मेंज और एडवान्स के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर